मुबारक हो तुम लोग ऐसी वीडियो में आ गए हो कि जिसको देखने के बाद तुम लोग अपना five by five Rubik's cube, चाहे वो कितना भी स्क्रैम्बल हुआ हो, सॉल्व कर लोगे। हमने स्टार्ट कर दिया है फाइव बाय फाइव की SpeedCubing Series. आज उसका पार्ट वन है। आज हम बात करेंगे कि हमने five by five Rubik's cube को सॉल्व कैसे करना है और आने वाली वीडियोस में हम बात करेंगे कि आखिर तुम लोगों ने इसको एक मिनट और एक से डेढ़ मिनट के अंदर कैसे सॉल्व करना, मतलब इस पे तुम लोगों ने एडवांस्ड टेक्निक्स कैसे अप्लाई करनी है वो सब सीखेंगे। बट आज सिर्फ मैं आपको बेसिक्स सिखाने वाला हूं कि Rubik's Cube अगर आपने जिंदगी में पहली दफा खरीदा है तो आप उसको बिल्कुल इजीली कैसे सॉल्व कर सकते हो। मैं कसम खाता हूं कि ये वीडियो देखने के बाद तुम लोग अपना फाइव बाय फाइव को सॉल्व कर लोगे। लेकिन अगर तुम लोगों को फोर बाई फोर सॉल्व करना आता है तो फाइव बाय फाइव तुम लोगों को मुबारक हो पहले से सॉल्व करना आता है। लेकिन अगर तुम लोगों को फोर बाई फोर सॉल्व नहीं करना आता फिर भी आज ऐसे सिखा दूंगा कि तुम लोगों को जरूरत ही नहीं पड़ने वाली। सबसे पहले हम देख लेते हैं फोर बाई फोर और फाइव बाई फाइव में फर्क क्या है। फोर बाई फोर में दो दो एजेस होते हैं जबकि फाइव बाई फाइव में तीन एजेस होते हैं। तुम लोग देख सकते हो कॉर्नर्स के दरमियान तीन तीन एजेस। फोर बाई फोर में चार सेंटर्स होते हैं, इसमें नौ सेंटर्स होते हैं। इसमें सेंटर्स दो किस्म के होते हैं, एक कॉर्नर सेंटर जो ये कॉर्नर पे आए, ये चार कॉर्नर सेंटर्स है, और एक एज सेंटर, ये वाले, ये वाले एज सेंटर है, ये एज सेंटर है, ये एज सेंटर है, ये एज सेंटर है, ये एज सेंटर है। बस इतना ही पता होना चाहिए। एक ओवरव्यू दे देता हूं कि आखिर हम इसको सॉल्व कैसे करेंगे। ये जैसे ये एक सेंटर मैंने पूरा सॉल्व कर दिया, इसी तरह बाकी के भी छह सेंटर्स को हम सॉल्व करेंगे। सारे सेंटर्स को सॉल्व करने के बाद ये कुछ इस तरह का दिखेगा, सारे सेंटर्स सॉल्व हैं। उसके बाद हम एजेस को पेयर करेंगे। जैसे ये देखो, ये एज पेयर हो गया ना, सारे एजेस ये जो हैं ये सेम कलर की इस तरह करेंगे। सारे एजेस को सॉल्व करने के बाद ये कुछ इस तरह का हो जाएगा और उसके बाद हम इसको सेम थ्री बाय थ्री की तरह सॉल्व कर सकेंगे। खैर मजीद तुम लोगों का वक्त बर्बाद नहीं करूंगा, डायरेक्टली इसको स्क्रैम्बल करेंगे। और सबसे मजेदार चीज इस क्यूब की, फोर बाई फोर में कोई फिक्स सेंटर नहीं था होता, लाइक इसमें कहीं पे कोई भी सेंटर हम बना सकते थे। इसमें जो सेंटर कलर है, जैसे ये ऑरेंज है तो ये ऑरेंज का ही सेंटर, अ, पीस यहाँ पे बनेगा, यहाँ ब्लू का ही बनेगा। अ, इस तरह हमें कलर स्कीम याद करने की जरूरत ही नहीं रहती। यहाँ पे हम बनाएंगे एक एक बार। हम यहाँ पे सबसे पहले व्हाइट का सेंटर पीस ढूंढेंगे, जैसे ये ग्रीन है, ये रेड है, ये रहा व्हाइट। अब देखो यहाँ दरमियान वाली बार कौन सी है, ये है साइड्स वाली बार और ये है दरमियान वाली। मतलब यहाँ पे अगर एक पीस लग जाए, जैसे ये वाला पीस है, ये एज पीस है ना, मतलब मतलब समझो ना सेंटर का एज पीस है ना, और ये भी सेंटर का एज पीस है, तो हम इसको ऐसे इजीली लगा के दरमियान वाली बार कंप्लीट कर सकते हैं। अब हम अगली बार बना सकते हैं। यहाँ पे बहुत सी पॉसिबिलिटीज हैं, लेकिन ये कुछ थोड़ा सा, अ, मुश्किल केस है और अच्छी बात है कि मुश्किल केस आ गया ताकि तुम लोगों को खुद से मुश्किल ना करनी पड़े। अब हमने यहाँ पे एक और बार बना के लगानी है, तो जैसे ये कॉर्नर ये कॉर्नर तो हम ईजिली मिला सकते हैं, और यहाँ पे दरमियान वाला पीस ये रहा। तो सबसे पहले दोनों को सेम पोजीशन पर लेकर आएंगे कि इस पीस को इधर ला सकूं, लेकिन देखना जब मैं इस पीस को इधर लाऊंगा ये आया तो वो जो यहाँ वाली बार थी, दोबारा दिखाता हूँ, ये पीस इधर लाते हुए ये वाली बार, ये तो बन गया, नीचे चलेगी, तो इसको भी हम डायरेक्टली नीचे ऐसे इंसर्ट कर सकते हैं। हमने इसको ख़राब होने से बचाना है। और अब हमारा आखिरी ये तीन पीसेस हैं, लाइक इसको तो हम बिल्कुल ऐसे इजीली बना सकते हैं, और ये भी हम ऐसे इंसर्ट करेंगे तो ये यहाँ आ जाएगा। तो हमने क्या करना है, ऊपर करके इसको यहाँ पे लेकर आना है, यहाँ पर लेकर आए, अब ये इससे मिलाएंगे तो ये इजीली हमारी बन गई और हमारा पहला वाइट का सेंटर पीस कंप्लीट। तुम लोगों ने देखा हमने कोई एल्गोरिथम का यूज़ नहीं किया, सिर्फ और सिर्फ इंट्यूटिव किया सब कुछ। अब यहाँ पे नोट करना, ये तुम लोग देख सकते हो दरमियान वाली बार, ये कॉर्नर्स को छोड़ दो, दरमियान में ये दो हैं, ये वाला पीस इधर जा सकता है। वाइट वाला जो है हमने नीचे कर दिया, येलो उसके अपोजिट हम येलो बना रहे हैं, तो इस वाले को हम इससे अटैच कर सकते हैं, तो ये हमारी एक बार बन गई। लेकिन ये ख़राब हो रहा है ना, तो इसको हम ऐसे नीचे करेंगे तो ये भी नीचे आ जाएगा। तो इसको ऊपर करके एक दफ़ा इसको साइड करके इसको नीचे करेंगे तो दरमियान वाली हमारी बार बन जाएगी। अब हम देखेंगे आ, कोई पॉसिबिलिटीज़, जैसे ये दो मिली बनी हुई हैं, तो यहाँ पे बहुत सी टेक्निक से हम बना सकते हैं। या तो यहाँ पे हम इसका कॉर्नर, मतलब सेंटर कॉर्नर हम ढूंढ सकते हैं, ये रहा, तो इसको यहाँ पे ला के इसको लाइक डायरेक्ट उससे अटैच कर सकते हैं और उसके बाद इसको यहाँ ऊपर इंसर्ट कर सकते हैं। लेकिन ऊपर इंसर्ट करते वक्त ये निकला है, तो हम ऊपर वाली दोनों लेयर्स को राइट में सेव करेंगे, यहाँ खाली स्लॉट लाएंगे और इसको नीचे कर देंगे, तो ये भी ठीक हो जाएगा, ये भी ठीक हो जाएगा। अब ये है हमारा आखिरी तीन पीसेस, एक दो तीन। तो सबसे पहले हम इन दोनों को पेयर बनाएंगे, तो ऐसे तो बना नहीं सकते क्योंकि ये वाला यहाँ जाएगा ना, तो ये वाला भी हमें यहाँ चाहिए। तो ऊपर वाली लेयर को दो दफ़ा घुमाएंगे, इसको हम यहाँ लाएंगे और अब ये आखिरी है। अब इस आखिरी को सबसे पहले हम किसी साथ वाली लेयर में निकालेंगे, जैसे ये, ये इसके साथ वाली ये लेयर है, तो मैं यहाँ पे इस वाले पीस को निकालूंगा, लेफ्ट लेयर को नीचे करूंगा, लेकिन नीचे करने से वाइट ख़राब हो रहा है, तो इसको एक दफ़ा साइड करके लेफ्ट लेयर को वापस ऊपर कर दूंगा ताकि वाइट ठीक हो जाए। और अब इसको मैं इजीली अपना बना सकता हूँ बार, और इसको मैं ऊपर इंसर्ट कर सकता हूँ। लाइक अगर मैं यहाँ पे करके आ, किया तो ये तो ऊपर हो जाएगा, you to करके नीचे करता रहूँ तो कोई फ़ायदा नहीं क्योंकि हमारा ये यहाँ ही रहेगा। तो हमने इसके ऊपर एक ऐसी, क्योंकि अब ये लास्ट बार है येलो की, ऐसी बार लानी है जो सॉल्व हो लास्ट बार पे। इसके ऊपर करेंगे, ऊपर लेयर को दो दफ़ा घुमाएंगे और नीचे करेंगे तो हमारी येलो और वाइट सॉल्व। अब जब व्हाइट और येलो सॉल्व हो जाए तो येलो को हम कर देंगे राइट में, व्हाइट को कर देंगे लेफ्ट में। और अब हमने ये वाले चार सेंटर्स को सॉल्व करना है। लकीली लकीली हमारी रेड वाली सॉल्व है। अगर सॉल्व ना हो, मैं चलो ऐसा ऐसा सीन बना देता हूँ कि सॉल्व नहीं, तो हम ऐसी बार ढूंढेंगे जो बहुत लकी हो। जैसे कि ये ब्लू, तो ये ब्लू के साथ यहाँ पे एक पीस लग रहा है, तो हम ये वाला पीस इजीली इधर लगा देंगे, तो ये हमारी होगी दरमियान वाली बार सॉल्व। और उसके बाद इसको हमने वर्टिकल कर देना है। अगर हम इसको ऐसे ही रखेंगे, मतलब इस तरह, इस तरह अगर हम इसको नहीं करेंगे, ऐसे रखेंगे, तो हम जब अगली बार बना रहे होंगे तो ये ख़राब हो जाएगा। लेकिन अगर हम इसको वर्टिकल कर देंगे तो अब हम ये वाली मूवमेंट से इसको कुछ नहीं होगा। अब हमने ब्लू की दूसरी बार बनानी है, तो बहुत लकी केस है, लाइक ये दो पहले से ही बने हुए हैं, एक ये रहा, तो इसको इसके साथ अटैच करके यू करके इसको हम डायरेक्ट नीचे इंसर्ट कर सकते हैं। येलो वाइट को हमारे कुछ नहीं हो रहा क्योंकि वो साइड्स पे है। ब्लू की लास्ट बार है, तो ये रहा। तो अगर मैं इस वाले ब्लू को, इस वाले ब्लू को इस वाले एज वाले के साथ मिलाता हूँ, और अब ये और ये इन दोनों ने आपस में अटैच होना, तो तुम लोगों को पता है इसने इधर जाना है ना, तो इनको अगर मैं ऊपर से दो दफ़ा घुमा के इधर ले आऊँ और इसको अटैच करूँगा तो हमारा वो बन जाएगा। और इसने इधर जाना है तो लो भाई हमारी तीसरा, तीसरा सेंटर सॉल्व। अब यहाँ पे ब्लू सॉल्व करने के बाद या तो मैं ऑरेंज सॉल्व कर सकता हूँ क्योंकि दरमियान वाला ऑरेंज है, या फिर मैं रेड सॉल्व कर सकता हूँ। तो अभी चलो कोई भी सॉल्व कर सकता हूँ जोन सा बेहतर लगे। अभी मैं रेड सॉल्व करने लगा हूँ, दरमियान वाली बार पे हमारा फोकस होगा। तो यहाँ पे हमें चाहिए ये वाला पीस, यानी कि ये एज एज है ना ये, तो हम इसको एक दफ़ा इधर लेकर आएंगे, इसके साथ लगाएंगे। लेकिन अब जब हम इसके साथ ये लगा रहे हैं क्योंकि बैक पे ब्लू सॉल्व है, तो ये, ये हम सॉल्व कर दिया, बैक से ख़राब हो गया, तो इस, इस बार को एक दफ़ा हम वर्टिकल कर देंगे और ब्लू को वापस ले आएंगे। अ, मज़ेदारी की चीज़, बहुत ही मज़ेदारी की चीज़, हम इसको इससे डायरेक्टली अटैच कर सकते, कर सक-, कर सकते हैं और बार बना सकते हैं। और उससे भी मज़ेदारी वाली चीज़, जब हम इसको इधर ला रहे हैं, ये बार बन रही है तो ये ख़राब हो रहा है, तो अगर हम इसको अभी इस तरफ कर दें और अब इसको ऊपर करें तो वो भी ठीक हो जाएगा और ये भी बन जाएगा। अ, और मज़ेदारी की बात यह है कि अब हमारा लास्ट, अ, बार रह गई है। हम यहाँ पे एक फिंगर रखेंगे ताकि हमें याद रहे हम किधर हैं। और ये रहा रेड। तो सबसे पहले मैं इस, इसको यहाँ से निकालना चाहूँगा, इस पीस को इस बार में मैं ले आता हूँ, इस सेंटर में ले आता हूँ। तो ये रेड को मैं एक दफ़ा नीचे करूँगा, एक दफ़ा यहाँ से साइड करूँगा और ये ब्लू को ठीक कर लूँगा। अब देखो, अब ये है रेड बार और ये है रेड, मतलब बार नहीं है, इनकी बार बनानी है हमने। तो हम ऐसी पोजीशन पे लाएंगे कि जब मैं इसको लगाऊं तो ये एक बार बने। और अब साइड करके हम सबसे पहले अपने ब्लू वाले को ठीक करेंगे ना। तो अब लास्ट पे हमारी क्योंकि रेड की बार बची हुई है, तो ये रेड के दो ये सॉल्व हैं, तो अगर मैं यहाँ से ऐसे कर दूंगा तो वो ख़राब हो जाएगा ना, ब्लू ख़राब हो रहा है। तो मैंने बताया था जब दो हमारी सॉल्व हो जाए और लास्ट बार बची हो तो हमने एक ऐसी बार के ऊपर इस बार को चढ़ाना होता है जो पहले से ही सॉल्व है। तो हम इसके ऊपर इसको चढ़ाएंगे और अब you to करेंगे और अब इसको वापस करेंगे तो ब्लू और रेड हमारा हो गया सॉल्व। और अब हमारे लास्ट के दो सेंटर्स बचे हैं। लास्ट टू सेंटर्स अगर मेरी मानो तो इस दुनिया के सबसे आसान सेंटर्स हैं। यहाँ पे मैं तुम लोगों को रेकमेंड करूंगा कि कोई एक सेंटर को सॉल्व करो, लाइक या इसको या इसको, और दूसरा ऑटोमेटिकली सॉल्व हो जाएगा। ऐसा ही है ना, दो बचे हैं, एक करेंगे तो लास्ट वाला तो ऑटोमेटिकली सॉल्व हो गया।
अब यहाँ पे या तो मैं इसकी बार बना सकता हूँ क्योंकि ये दो दरमियान में, बाकी सबको देखना छोड़ दो, ठीक है, कॉर्नर्स को इग्नोर मारो, या फिर मैं इस ऑरेंज की बार बना सकता हूँ। तो मैं क्या करता हूँ, मैं अभी इन दो को इज्यूम किया हुआ कि ये मेरी बार है और ये है एक एज पीस, तो अगर मैं इस एज पीस को इससे मिलाता हूँ तो तुम लोग देख सकते हो मेरी ये बार बन गई। लेकिन इससे जब मैं मिला रहा था तो ये देखना ब्लू ख़राब हो रहा है। खैर ये बार तो बन गई, इसको साइड करके हम इस ब्लू वाले को ठीक करेंगे। इस असना में हमारी एक बार कंप्लीट हो गई ऑरेंज की। अब हमने बनानी है अपनी दूसरी बार। यहाँ पे केस थोड़े से ट्रिकी हो सकते हैं, लेकिन ये बहुत आसान है, एक दफ़ा समझने की बात है। अब हमने कोई एक और बार बनानी है और लास्टली वैसे भी हम सून से सॉल्व कर लेते हैं, जिसको जिसको थ्री बाई थ्री सॉल्व करना आता है उसको पता है सून क्या है। अच्छा अब देखो ये दो बने हुए हैं, बहुत से केसेस, बहुत सी पॉसिबिलिटीज हैं। अगर बहुत ही एफिशिएंटली सोचना कि हमने अब इसको लाइक एक ऑरेंज हमने बना लिया, अब हमने इसके साथ एक और ऑरेंज को क्रिएट करना है, तो ये दो पहले से बनी हुई हैं, तो अब सोचो ये वाला हम इधर कैसे ला सकते हैं, ये वाला पीस इधर कैसे ला सकते हैं। लाइक अगर मैं इसको ऐसे रखता हूँ और इस पीस को एक दफ़ा हाइड करता हूँ और अब इस सारे को एक दफ़ा ऐसे टर्न करके इधर ले आता हूँ और उसको वापस करूँगा तो हमारी बार इजीली बन सकती है ना। और अब मैं इसको, इस बार को यहाँ पे कैसे इंसर्ट करूंगा, लाइक ये खाली स्लॉट है हमारी, इसको ऊपर लेकर आऊंगा, इस वाली बार को you to करके इस तरफ शिफ्ट किया और उसको नीचे कर दिया। सिंपल, हमारी दो बार्स कंप्लीट। हमारा मेन गोल है अपनी दो बार्स को कंप्लीट करना। तुम लोगों की आसानी के लिए यहाँ पे मैं एक और स्क्रैम्बल ले आया हूँ ताकि तुम लोगों को मैं मजीद समझा सकूँ। लाइक ये है हमारी एक बार और एक बस पीस लगना है तो इसने कंप्लीट हो जाना। लाइक मिसाल है ये है वो पीस, तो इसको इसके साथ अटैच किया, इसको वर्टिकल किया, ब्लू वाले को ठीक किया, ठीक है, इतना ठीक है। अब यहाँ पे हमने एक और बार बना के इस तरफ लगानी है, तो भाई ईजी है बिल्कुल। इस पीस को अगर हम इसके साथ कनेक्ट कर दें तो ये बार बन गई ना, और इस तरफ ला के नीचे कर दें तो इजीली सॉल्व हो गया, हमारी दो बार्स बन गई। तुम लोग जितना खेलोगे इन केसेस थे तुम लोग खुद ही समझ जाओगे, और मैंने तुम लोगों को सारे केसेस एक्सप्लेन कर दिए हैं। अब फाइव बाय फाइव में क्या होता है, लास्ट के दो सेंटर सॉल्व करते वक्त कभी कभी लास्ट का एक एज पीस, जब तुम लोगों ने दो सॉल्व कर ली, दो सॉल्व हो गई, अब लास्ट का एक एज पीस ऐसे रह, इसको सेंटर एज है ना, सेंटर एज ऐसे रह जाएगा। तो सबसे पहले तुम लोगों ने क्या करना है, दोनों को सेम पोजीशन पर लेकर आना है। लाइक ये सेम पोजीशन हो सकती है, ये सेम पोजीशन, या अगर ऐसे है तो ये भी सेम पोजीशन हो सकती है, मतलब नीचे वाला जिस तरफ है उसी तरफ ऊपर वाला। अब यहाँ पे बस तुम लोगों ने ये मूव्स का सीक्वेंस है, एक सीक्वेंस है ये मूव्स, इनको अगर तुम लोग याद कर लो तो तुम लोग खिलाड़ी हो यार। ये एल्गोरिथम नहीं है, दोबारा बता दूं, इन दोनों ने अपनी जगह बेसिकली बदलनी है। अब सबसे पहले इसने इसकी जगह बदलनी है तो इसको इसके ऊपर चढ़ाएंगे। ये है वो पीस, ये देख लेना मैं उंगली रखी हुई, ये पीस यहां आ गया। अब इसी पीस को एक दफा साइड कर दिया मैंने, साइड मतलब ये दोबारा इसको इसके ऊपर, अब साइड, अब इसको दरमियान वाली लेयर से दोबारा ऊपर, मतलब ये पीस है ना तो इसको ये पीस, तो इसकी दरमियान वाली लेयर को हम दोबारा ऊपर करेंगे और अब सब कुछ रिवर्स। लाइक सबसे पहले इस बार को हम राइट में ला के यहाँ नीचे कर देंगे और अब ये लास्ट बार है तो इसको हम इस तरह या जिस तरह भी नीचे ला सकते हैं। हो सकता है कुछ लोगों को समझ ना आया हो। सबसे पहले एक स्पॉट पे ले आओ, यहाँ से भी तुम लोग कर सकते हो, लेकिन ये सबसे बेहतर है। अब इस पीस को इसके ऊपर चढ़ा दिया, इसको एक दफ़ा साइड पे किया, अब इसको दोबारा ऊपर चढ़ाया, दोबारा ऊपर यानी दरमियान वाली लेयर ऊपर की, और अब सब कुछ रिवर्स। लाइक सबसे पहले इस बार को इंसर्ट कर लो और अब इस बार को इंसर्ट कर लो। एक आखिरी केस जो देखने में आ सकता है वो है तुम लोगों के दो कॉर्नर पीसेस रह गए हो, लाइक सेंटर कॉर्नर पीसेस, इसने इधर जाना हो इसने इधर आना हो, तो सबसे पहले तुम लोगों ने दोनों को साथ साथ लेकर आना है इस तरह, इस तरह दोनों साथ साथ आ गए। अब तुम लोगों को मैं एक एल्गोरिथम बताना चाहता हूं, तुम सबको आता है सून केस। जिन लोगों को थ्री बाई थ्री सॉल्व करना आता है उनको पता है ये कैसे सॉल्व होता है। R U R prime U R U two R prime इस केस के लिए लगाया जाता है। हम इसमें क्या करते हैं, बेसिकली इस पेयर को आर यू आर प्राइम से बाहर निकालते हैं, इस पेयर को आगे करते हैं और इस पेयर को डायरेक्ट इंसर्ट करते हैं। सेम वही केस है, इनको पास पास रखना है और अब लेकिन यहां पे हमने राइट की दो लेयर्स से ये एल्गोरिथम लगाना है, R U R prime U R U two R prime, और वो सॉल्व हो सकता है दो दो में आ जाए, कोई मसला नहीं। पहले इसको हम पास पास रख के सॉल्व करेंगे। मैं बहुत आराम से लगा देता हूँ, राइट लेयर को ऊपर, यू को आगे, राइट लेयर को नीचे, यू को आगे, राइट लेयर को ऊपर, यू को दो दफा आगे, राइट लेयर को नीचे, और अब ये आखिरी वाले दो हम सॉल्व कर लेंगे इजीली। और फाइनली हमारे सारे सेंटर्स हो चुके हैं सॉल्व। ओह भाई क्या क्या यही मेन मुश्किल थी इस पजल में। एच पी से सेम फोर बाई फोर की तरह सॉल्व करेंगे, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। शुरू करते हैं। सबसे पहले मुझे सबसे अच्छी कंडीशन लग रही है ये वाली, वाइट ग्रीन हमारे सॉल्व है, तो मैं दूसरा वाइट ग्रीन ढूंढूंगा। ये रहा। सबसे पहले उसको ऐसे सामने लेकर आना है, लाइक अगर ये इधर है तो दूसरा इधर, उसको हमने इस लेयर में इंसर्ट करना है। लाइक वाइट ग्रीन इधर आएगा तो हम इस वाइट ग्रीन को इजीली इस लेयर को R U prime R prime करके यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। मैं दोबारा दिखा देता हूँ, इसके सामने हमने ये लेकर आना है तो हम इसको यहाँ पे ला सकते हैं R U prime R prime करके, इजी, और इसको हम सॉल्व कर सकते हैं लाइक इस तरह, बहुत इजी है। और अब ऊपर का कोई भी खराब एज पीस इधर इंसर्ट करेंगे, लाइक ये वाला खराब एज पीस है तो हम अगर इस एज पीस को इधर इंसर्ट करते हैं, ये देखो आर U prime R prime, तो वो ऑटोमेटिकली बाहर निकल जाएगा और अपने सेंटर पीसेस को हम ठीक कर लेंगे। तो इस तरह हमारा पहला एच पी सॉल्व हो गया। लेकिन यहाँ पे एक और चीज है जिसको हम बोलते हैं फ्लिपिंग एल्गोरिथम, जो फोर बाई फोर जिनको सॉल्व करना आता है उन्हें पता है, आगे जाके हम उसकी बात करेंगे। अब मैं यहाँ पे एक और चूज कर लेता हूँ, लाइक मैंने चूज कर लिया वाइट ब्लू वाइट ब्लू, लेकिन जब मैं इनको आपस में अटैच कर रहा हूं तो देख रहे हो ये दरमियान में फ्लिप है, यहां पे फ्लिपिंग एल्गोरिथम काम आएगा। तो इन दोनों को सबसे पहले अलग-अलग करूंगा, इन दोनों में से किसी एक पे फ्लिपिंग एल्गोरिथम लगाऊंगा। फ्लिपिंग एल्गोरिथम यहां लिखा आ गया है। ये बहुत इजी मूव्स हैं। ये सिंपली एक स्लेज हैमर है, R prime F R F prime, और उसके बाद इस एच पीस को हम इधर इंसर्ट कर रहे हैं, इस एच पीस को R U prime R prime करके। ये एल्गोरिथम उन लोगों को आता है जिन लोगों को फोर बाई फोर सॉल्व करना आता है। अब तुम लोगों को बता दूं, क्योंकि ये दोनों तो मिले नहीं, तो इनमें से एक को फ्लिप करना पड़ेगा। लाइक इसको फ्लिप करेंगे तो ये ऐसे बेसिकली फ्लिप हो जाते हैं। तो इस पर हम एक दफ़ा ये एल्गोरिथम लगाएंगे और अब जब इसको इससे अटैच करूंगा तो ये इजीली अटैच हो जाएगा। अब दूसरा वाइट ब्लू देखेंगे, वाइट ब्लू हमने इस पे फिंगर रखनी है, इस पे फिंगर रखनी है क्योंकि ये हमने सॉल्व कर लिया, तो ऊपर कोई नहीं है, यहाँ कोई नहीं है, इसका मतलब नीचे है, तो ये रहा नीचे, ये रहा नीचे। अब ये देखो, ये याद रखना कि हमने पहले नीचे सॉल्व कर लिया हुआ एक, अब ये है और इसको हम सबसे पहले इसके सामने इंसर्ट करेंगे R U prime R prime से। अब देखो वो नीचे आ गया, मतलब यहां से ऐसे तो हम इसके साथ लगा ही नहीं ना सकते, पेयर बना ही नहीं सकते। वाइट ब्लू वाइट ब्लू ये यहां पे होना चाहिए। तो दोबारा हमने फ्लिपिंग एल्गोरिथम लगाना है जिससे ये फ्लिप हो जाएगा। तो हम फ्लिपिंग एल्गोरिथम लगा रहे हैं और अब ये इजीली मतलब यहाँ से ऊपर आ गया। फ्लिपिंग यही करता है, ऊपर नीचे और दरमियान वाले को वहीं रहता हुआ, तो ये इधर आ गया। तो अब हम इसको यहाँ ऊपर के नहीं एच पीसी से बदलेंगे, हम इसको नीचे के एच पीसी से बदलेंगे। ऊपर के से भी बदल सकते हैं, लेकिन आसानी के लिए तुम लोगों के मैं यही कहूँगा, क्योंकि पहला हमने नीचे बनाया था तो इसको दोबारा दो दफ़ा घुमाओ और ये ऊपर पहले ही हमने एक सॉल्व किया। अब इसको इस खराब एच पीस से बदल दो, तो इस खराब एच पीस को इधर इंसर्ट करो, बस सिंपली लेफ्ट लेयर को ऊपर करो, इस एच पीस को इधर डालो और इसको वापस कर दो। तो दो हमने सॉल्व कर लिए हैं। अगला बहुत अच्छी स्कीम मिली मुझे, वाइट रेड वाइट रेड, ये तो पहले से ही दो ऐसे मिल सकते हैं, और एक और वाइट रेड चाहिए हमें इधर, तो वो ये और यहाँ नहीं है, यहाँ यहाँ और यहाँ भी नहीं है, इसका मतलब ये नीचे वाली लेयर में छुपा हुआ है, ये रहा, लाइक तुम लोग देख सकते हो। तो हम इसको इसके सामने लाएंगे, लाइक ये, क्योंकि हमें हमारे जो दो बने हो हम उसको लेफ्ट साइड पे रखते हैं, क्योंकि अब ये बिल्कुल सामने आ गया है रेड वाइट के, ये दो तो ऑटोमेटिकली हमने मतलब ऑटोमेटिकली हमने थोड़ी देर पहले इनको अलाइन किया था साथ साथ, और ये है उसका तीसरा, तो इसको इधर इंसर्ट कर देंगे R U prime R prime से, ये आ गया वो, और जब इसको उसके साथ अटैच करेंगे तो वो अटैच हो गया। लेकिन इसको दोबारा नीचे सॉल्व करेंगे क्योंकि दो हमने पहले किए हुए, तो इस पर उंगली रख के दोबारा दो दफ़ा घुमाएंगे और ये तो ये तो सॉल्व है भाई। हमने अनसॉल्व एज पीस से बदलना, तो इस एज पीस को हम इधर इंसर्ट करेंगे, इस एज पीस को, इसको मैं यहाँ ला रहा हूँ तो रेड ऑटोमेटिकली हो गया और ऊपर के तीन हमने सॉल्व कर दिए। एक आखिरी हम ढूंढेंगे, एक बहुत अच्छी सिचुएशन मिली है, रेड ब्लू रेड ब्लू, तो यहाँ इसमें दरमियान में बस एक रेड ब्लू आना, तो यहाँ पे तो रेड ब्लू नहीं है, यहाँ भी नहीं है, यहाँ भी नहीं, यहाँ भी नहीं, इसका मतलब वो दोबारा नीचे वाली लेयर पे है, तो दोबारा नीचे जाना पड़ेगा। याद रखना ये है वो रेड ब्लू जो हमने चूज किया है, इसको लेफ्ट में रखेंगे हम। ये रहा रेड ब्लू रेड ब्लू, ये मिल गया, ठीक है। अब इसको सबसे पहले यहाँ इंसर्ट करेंगे और अब इजीली हम इसको इसके साथ अटैच कर देंगे। लेकिन जो ही हमने अटैच किया, हमने एक चीज़ नोट की कि यार ये तो फ्लिप हुआ हुआ दरमियान वाला। अब क्या, अब क्या भाई, अब कॉर्नर्स को एक अलग लेयर में कर दो और इसको एक अलग लेयर में कर दो, ठीक है। एक तरह के ये एच कॉर्नर्स हैं, ठीक है, एच कॉर्नर और ये दरमियान वाला एच, मैं आसानी के लिए कह रहा हूँ। अब इसको या इसको फ्लिप कर दो, इसको फ्लिप करोगे तो ये ऐसे फ्लिप हो जाएगा। तो फ्लिपिंग एल्गोरिथम लगाएंगे हम, जो कि बहुत आसान है। और अब जब इन सबको हम आपस में अटैच करेंगे तो हमारा बूम वो सॉल्व। अब दोबारा हम इसको, क्योंकि यहाँ नीचे हमें दोबारा दो दफ़ा इसको घुमाना पड़ेगा क्योंकि ऊपर हमने तीन सॉल्व किए हुए हैं और आखिरी वाला ख़राब एज यहाँ पे बचा हुआ है, इससे हम इसको बदल देंगे इजीली और ऊपर चारों हमारे सॉल्व हो गए हैं। अब खुशखबरी ये है कि हम इसको नीचे कर देंगे और हमें बार बार ऐसे ऐसे करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, वो नीचे ही रहेगा। और अब हम यहाँ पे या यहाँ पे ही वो एजेस होंगे जो हमने ढूंढने हैं। सबसे मज़ेदारी वाली चीज़ जो मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है वो ये आ रही है कि नीचे तो हमने चार सॉल्व कर दिए, यहाँ ऑटोमेटिकली एक सॉल्व हो गया। तो सबसे पहले हम जो सॉल्व हो गया ना ऑटोमेटिकली, ऐसा हो जाता है कभी कभी, उसको ऊपर वाले ख़राब एच पीस से बदल देंगे, वो ऊपर चला गया। और अब हम ढूंढेंगे कि हम आगे किस पे काम शुरू करें। यहाँ पे मुझे एक बहुत अच्छी चीज़ नज़र आ रही है, लाइक तुम लोग देख सकते हो, ये है ग्रीन ऑरेंज और ये है ग्रीन ऑरेंज, ये दोनों पहले से ही बने हुए हैं। तो सबसे पहले हम इसको ऐसे सामने रखेंगे कि ये वाला लेफ्ट में आए और ये वाला तुम लोगों के टॉप पर आए। अब इसको इसके सामने इंसर्ट करेंगे, like green orange green orange के दो। तो जब हम इसको इसके सामने इंसर्ट करेंगे तो ग्रीन ऑरेंज एक नीचे है और दो ग्रीन ऑरेंज ही है, तो लाइक हम ऐसे करेंगे तो, तो यार वो फ्लिप का मसला आएगा ना। तो अब एक काम हो सकता है, या हम इन दोनों को फ्लिप करके ऊपर ले जाएं या फिर इसको फ्लिप करके ऊपर ले जाएं, किसी को भी लेके जा सकते हैं। तो इसको फ्लिप कर लेते हैं, इसको फ्लिप कर लिया, ये दोनों ऊपर चले गए, वो तो था ही नीचे, तो उसको हम इजीली अलाइन कर सकते हैं। अब मैं इस वाले ख़राब एज से इसको बदल रहा हूँ, इसको इधर इंसर्ट कर रहा हूँ, वो ऑटोमेटिकली निकल गया। अगला अगला केस हमें बहुत अच्छा मिल गया, लाइक तुम लोग देख सकते हो येलो रेड येलो रेड, तो मैं इन दोनों को तो इजीली अलाइन कर सकता हूँ, लेकिन इसके दरमियान वाला भी सामने है, yellow red yellow red yellow red. लेकिन तुम लोग देख सकते हो ये फ्रंट वाले इसका और इनका कलर मैच है, मतलब अगर मैं इसको ऐसे करूंगा तो इसने फ्लिप ही आना है। तो भाई इसको दोबारा बाहर निकालेंगे, इन दोनों को फ्लिप करेंगे फ्लिपिंग एल्गोरिथम से, और अब इसको इसके अंदर इंसर्ट कर देंगे दोबारा, और ये हमारा लाइक ऊपर का तीसरा एच पीस बन गया। हम इस वाले ख़राब से इसको बदलेंगे, इस ख़राब को इधर इंसर्ट करेंगे और वो ऑटोमेटिकली निकल गया। अब यहाँ पे बहुत अच्छी सिचुएशन है मेरे पास। लाइक मैंने अभी देखा, तुम लोगों की आसानी के लिए मज़ीद तुम लोगों को ऐसा आ सकता है केस, सेम केस है, तुम लोग देख सकते हो येलो और yellow orange, yellow orange, yellow orange, तो तुम लोग देख सकते हो ये दोनों मैच हो रहे हैं, ठीक है। और इनके साथ वाला ये है येलो ऑरेंज, तो इसको इसके सामने इंसर्ट करूंगा और अब yellow orange, yellow orange, yellow orange, ये सारे इजीली मैच हो सकते हैं। और अब इसको आखिरी ख़राब एच पीस से बदल दूंगा, इस एच पीस को इधर इंसर्ट करूंगा और अपने सेंटर्स को अब ठीक कर लूँगा। पहले हमने सेंटर्स को इतना कोई ख़ास ध्यान नहीं दिया और ना ही देना चाहिए जब तक हम ऊपर के चारों और नीचे के चारों सॉल्व ना कर लें। अब सेंटर्स को ठीक करेंगे क्योंकि ऊपर के चारों हमारे सॉल्व हैं, नीचे के चारों हमारे सॉल्व हैं, हमारे बस ये चार, लाइक ये वाला, ये वाला, ये वाला और ये वाला एज बचा। तो सबसे पहले ये दो तो हम यहीं रहने देंगे, लेकिन ये दो, ये दो हम ऊपर की लेयर में निकालेंगे। कैसे? इजी है। इस वाले एच पीस को ऊपर की लेयर में करूंगा, जब इसको ऊपर कर रहा हूं तो ये वाला नीचे चला गया है, ऊपर किया, इसको मैं साइड करूंगा। अब ये नीचे जो चला गया है इसको भी दो दफा घुमा के ऊपर कर दूंगा और ये दो खराब को अपने सामने ले आऊंगा और इनको भी सामने ले आऊंगा। ये आखिरी हमारे चार एच पीसेस बचे हैं जिनको अब हमने सॉल्व करना है। और अब यहाँ पे कुछ लोग फंस जाते हैं, कुछ लोग सोचते हैं कि यार ये हम सॉल्व नहीं कर सकते हैं, हालांकि ऐसा नहीं है। पहले हम दो सॉल्व करेंगे और फिर आखिरी वाला। दो से मेरा क्या मतलब है, लाइक पहले हम दो कैसे सॉल्व करेंगे, जैसे एक केस मैं तुम लोगों को दिखा देता हूँ, ग्रीन येलो ग्रीन येलो। तो अगर मैं इसको यहां पर लेकर आता हूं, तुम लोग देख सकते हो ग्रीन येलो ग्रीन येलो, मैं दोबारा दिखा देता हूं, green yellow green yellow match हो रहा है। ऊपर किसी खराब एच पीस से इसको बदलेंगे क्योंकि ये हमने दो सॉल्व कर दिए, ये खराब एच पीस इससे बदला और उसको वापस कर दिया, कर दिया वापस। अब ये ग्रीन येलो को दोबारा हम इस लेयर में या इस लेयर में इंसर्ट करेंगे, लेकिन बेहतर है क्योंकि अभी हमने दो सॉल्व किए हैं तो इसको लेफ्ट में इंसर्ट किया जाए। तो लेफ्ट में हम इस वाले को इंसर्ट करेंगे, इजीली आ गया। और अब इसके साथ वाला एक देखेंगे एच पीस, लाइक ये रहा वो ग्रीन येलो ग्रीन येलो, इसको इसके सामने इंसर्ट करेंगे, इस पीस को इधर। और अभी तुम लोग देख सकते हो फ्लिपिंग की कोई ज़रूरत नहीं है, तो इन दोनों को जब मैं इधर लाऊंगा तो ये इजीली इसके साथ अलाइन हो रहे हैं। ऊपर किसी ख़राब एच पीस को यहाँ पे इंसर्ट कर देंगे तो इस पीस को हम यहाँ पे इंसर्ट कर रहे हैं और जब ठीक करेंगे तो हमारा येलो ग्रीन सॉल्व हो जाएगा। ये इस दुनिया का सबसे इजी टेक्निक है लास्ट के फोर एजेस में से एक एज को सॉल्व कर देने का। अब हमारे पास लास्ट थ्री बचे हैं, इनको भी इसी टेक्निक से करेंगे। लाइक यहाँ पे जो मैं मुझे लग रहा है सबसे बेहतर चीज़ वो ये लग रही है कि तुम लोग देख सकते हो ब्लू ऑरेंज और ब्लू ऑरेंज ये दोनों पहले से ही सॉल्व है, दरमियान वाला ये है, तो बस इसको हम इधर इंसर्ट करेंगे। इंसर्ट किया, अब इस ब्लू ऑरेंज को इसके दरमियान लेकर आएंगे, दरमियान में ले आए। हो सकता है जब तुम लोग इसको दरमियान में लाओ तो वो फ्लिप हो, तो कोई मसला नहीं, इसको यहां रहते हुए फ्लिप कर लेना। खैर इसको यहाँ पे इसके साथ मतलब दरमियान वाली लेयर के साथ लाएंगे और ऊपर किसी ख़राब एज पीस से बदल देंगे। अब ये ख़राब एज पीस को इधर इंसर्ट करेंगे और इसको बूम सही कर लेंगे। अब हमारा पूरा क्यूब सॉल्व है, सिर्फ लास्ट के दो एज पीसेस बचे हैं। और यहाँ पे इतना इंटरेस्टिंग सीन है कि तुम लोग मानोगे नहीं, मैं तुम लोगों को बताता हूँ। यहाँ पे हम अपना ही रूल तोड़ेंगे जो अब तक रूल्स हम फॉलो करते आए हैं। मैं बताता हूँ, इन दोनों में से हम किसी एक को सॉल्व करेंगे और लास्ट वाला ऑटोमेटिकली सॉल्व हो जाएगा, या तो सॉल्व हो जाएगा या फिर उसमें पैरिटी आ जाएगी। पैरिटी बिना एल्गोरिथम के सॉल्व करना सिखाऊंगा, जाओ क्या याद करोगे। लेकिन इनमें इनमें से किसी एक को सॉल्व कैसे करना है, अब बहुत गौर से सोचना। अभी इसको तुम लोग सॉल्व मान, लाइक एक तरह से सोचा जाए तो ये ठीक जगह पे हैं, बस ठीक तरह नहीं लगे हुए। लाइक रेड ग्रीन और रेड ग्रीन एक तरह के हैं एक दूसरे के पार्टनर। अब ये दो ऊपर की साइड पे हैं, लाइक नीचे की साइड पे सॉल्व नहीं है, ऊपर की साइड पे हैं, और हमें चाहिए ये नीचे की साइड पे। अभी क्यों नीचे की साइड पे चाहिए? क्योंकि इनका पार्टनर नीचे है। ये बहुत बारीकी वाली चीज़ है कि अगर ये दोनों ऊपर हों तो इसके साथ वाला भी ऊपर हो, और अगर ये दोनों नीचे हों तो इसके साथ वाला भी नीचे हो। मैं क्या कह रहा हूं मैं बताता हूं। लाइक ये देखो, इसका ये तीसरा पार्टनर है, ये नीचे की साइड पे है, तो ये दोनों को हमें नीचे लेकर आना पड़ेगा। कैसे? एक दफा फ्लिपिंग एल्गोरिथम लगाएंगे, वो दोनों नीचे आ गए, इनका पार्टनर भी नीचे था। अब इस पार्टनर को जब हम इसके साथ लगाएंगे तो ये तो ठीक हो गया, ये ठीक हो गया। अब हम यहां पे रहते हुए इस पे फ्लिपिंग एल्गोरिथम लगाएंगे, इसको कर लेंगे ऊपर, और जब उसको वापस करेंगे तो हमारा ये वाला सॉल्व, और लास्ट वाले में पैरिटी आ गई, वो हम इजीली सॉल्व कर लेंगे बाद में। हो सकता है कभी कभी तुम लोगों के पास लास्ट के दो एज पीसेस में ऐसा केस आ जाए कि दोनों हो सॉल्व लेकिन दरमियान दरमियान वाले फ्लिप हो, तो कुछ नहीं, दोनों को ऐसे सामने रखो, इस वाले को इस वाले को इधर ले जाओ, मतलब ये दरमियान में जो पीस है इसको यहां पे भेज दिया। अब एक दफा फ्लिपिंग एल्गोरिथम लगाओ और वापस करोगे तो दोनों सॉल्व हो जाएंगे, इजी। ये मैं तुम लोगों को एक लास्ट एग्जांपल दिखाने लगा हूं लास्ट के दो एजेस की। ये है हमारा ये ग्रीन येलो और ये येलो रेड। मैंने बताया था कि लास्ट में हमें जिस जगह उसके साथ वाला पार्टनर हो उसी जगह वो भी चाहिए। लाइक ये देखो, अब जैसे मिसाल है, मैंने सोचा कि मैंने इस वाले को सॉल्व करना है, येलो और रेड को मैंने इसको सॉल्व करना है, तो ये देखो ये दोनों नीचे है, ये नीचे है, ये ऊपर नहीं है, दोनों ये नीचे हैं, तो इसका पार्टनर मुझे नीचे चाहिए। लेकिन अभी देखो इसका पार्टनर ऊपर है, ये ऊपर की तरफ है, तो हमें ऐसे नहीं चाहिए, तो हम इन दोनों को ऊपर कर लेंगे एक दफा फ्लिपिंग एल्गोरिथम लगा के, ये दोनों हो गए ऊपर। अब जब मैं इसको इसको लाइक ये हमारा है येलो रेड, इसको जब हम मैं इसके साथ ला के लगाऊंगा और एक दफा मैं फ्लिपिंग एल्गोरिथम लगाऊंगा, ये मैंने फ्लिपिंग एल्गोरिथम लगाया, और अब जब मैं इसको वापस करूंगा तो देखो हमारा ये वाला सॉल्व हो गया और ये रह गया, एक आखिरी रह गया, इसको हम बोलते हैं पैरिटी। लोग डरते हैं, पता नहीं क्यों पैरिटी से डरते हैं, मुझे आज तक खुद नहीं समझ आई। मैं तुम लोगों को बता दूं, तुम लोग इसका एक स्क्रीनशॉट लो ताकि हम आगे बढ़ सकें। उम्मीद है तुम लोगों ने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। इससे आसान पैरिटी तुम लोगों को कोई नहीं सिखाने लगा, मैं कसम खा लेता हूं भाई। आर डब्ल्यू का क्या मतलब है यार, रुको, आर डब्ल्यू का क्या मतलब है? राइट की दो लेयर्स भाई, जिसमें हमने पैरिटी एल्गोरिथम लगाना है ना, क्योंकि ये आखिरी बचा है, बाकी सब सॉल्व हो गया, ये आखिरी बचा है, तो इसको हमने ऐसे अपने ऐसे टॉप पे रखना है, फ्रंट पे, और यहां से एल्गोरिथम लगाना है। आर डब्ल्यू का मतलब है राइट की दो लेयर्स, ठीक है, और थ्री आर डब्ल्यू का मतलब है राइट की थ्री लेयर्स, एक दो तीन, आर डब्ल्यू राइट की दो, आर थ्री राइट की तीन। एल डब्ल्यू का मतलब है लेफ्ट की दो, और you to का मतलब है ऊपर वाली दो दफा, मतलब इसके साथ डब्ल्यू नहीं लगा हुआ, you to यानी कि ऊपर लेयर को दो दफा हम घुमाएंगे। एक्स का मतलब है ये जो लेयर है हमने इसको बैक में शिफ्ट कर देना है। तुम लोगों को अभी बहुत मुश्किल लग रहा होगा, लेकिन मैं तुम लोगों को बताता हूं। आर डब्ल्यू का एरो ऊपर को है you to, R W का एरो ऊपर को है you to, R W का एरो ऊपर को है you to. यार इतना इजी है, लाइक देखो सेम मूव्स हैं, ऊपर राइट ऊपर राइट ऊपर राइट, और हर मूव के बाद U two U two U two. मतलब मैं तुम लोगों को अब लगा के दिखाता हूं बेसिकली। आर डब्ल्यू को ऊपर you to, right की लेयर को ऊपर you to, x, x का मतलब है इस सारे को बैक में कर देना है। अब हमने कोई रोटेशन नहीं करनी, अब दोबारा आर डब्ल्यू को ऊपर you to, दोबारा आर डब्ल्यू को ऊपर you to. अब ये पहला पोर्शन हमने खत्म कर लिया, अब हम दूसरे पोर्शन की तरफ आ रहे हैं। थ्री आर को नीचे, राइट की तीन लेयर्स को नीचे, एरो क्योंकि नीचे का है, you to. अब यहां देखो एल को नीचे you to, are को नीचे U two, L wide, L wide को नीचे U two, R W, R W को नीचे you to. अब बिल्कुल लास्ट पे हम एक दफा ऊपर है, आर को ऊपर you to, और दो दफा आर को नीचे है, आर को नीचे you to, are को नीचे you to, are को ऊपर you to, are को ऊपर you to, are को नीचे, आर को नीचे you to, और लास्ट तो देख के ही पता लग जाता है। यार ये पैरिटी बहुत आसान है, तुम लोग इसको एक लम्हे में याद कर सकते हो। लाइक शुरू के मूव्स are और एल जहां भी आएगा दो दो लेयर्स को घुमाना है, लेफ्ट यानी लेफ्ट की दो, आर यानी राइट के दो, बस एक दफा तीन दफा घुमाना, बस एक है ये। एक्स का मतलब तुम लोगों को बता दिया, इसको बैक में करना। मैं एक आखिरी दफा तुम लोगों को ये एल्गोरिथम लगा के दिखाऊंगा। मैं तुम लोगों को बहुत बच्चों की तरह नहीं सिखाना चाहता, क्योंकि जिन लोगों को पता है उन लोगों को पता है मेरे सिखाने की टेक्निक्स।
R wide U two, R wide U two, R wide U two. अब सेम मूव्स हैं, आर को ऊपर you to, x, ये एक्स है, एक्स यानी एक दफा ऐसे क्यूब को बैक में कर देना है। आर को ऊपर you to, are को ऊपर you to, पहला पोर्शन खत्म। अब इस पोर्शन को याद करना है, थ्री आर को नीचे यानी राइट की लेयर को नीचे, तीन लेयर्स को नीचे you to, L को नीचे you to, are को नीचे you to, L को नीचे you to, are को नीचे you to. और अब ये लास्ट वाला पोर्शन है, यानी आर को एक दफा ऊपर you to, are को नीचे you to, are को नीचे, आर को एक दफा ऊपर you to, are को नीचे you to, are को नीचे। यार पैरिटी एल्गोरिथम मुझसे आसान अगर कोई समझा दे तो बता देना। और अब ये बिल्कुल थ्री बाई थ्री है, फोर बाई फोर जिनको सॉल्व करना आता होगा वो समझ गए होंगे मेरी बात। तुम लोग इसको बिल्कुल थ्री बाई थ्री की तरह सॉल्व कर सकते हो। लाइक मैंने ये क्रॉस सॉल्व कर दिया इसका, और अब मैं यहाँ पे इसको एफ ट्वेल्व से या फिर मुझे जो भी मेथड आता है उससे मैं इसको सॉल्व कर सकता हूँ। बिल्कुल ये थ्री बाय थ्री बन चुका है। लाइक यहाँ पे मेरी दो लेयर सॉल्व हो गई हैं, ठीक है, क्योंकि अब यहाँ पे मैं यहाँ पे क्रॉस बनाऊंगा, मैं टू लुक ऑयल यूज़ कर रहा हूँ, ये मेरा क्रॉस यहाँ पे मैंने लाइक ओरिएंट करना है टॉप पे सारा येलो। अब हेडलाइट्स हैं, इनको लेफ्ट में रख के मैं टी पम्प करूंगा जिससे मेरी हेडलाइट्स चारों तरफ बन जाएंगी। और लास्ट मैं यू पम्प लगा लगा के इसको सॉल्व कर लूँगा लाइक, और ये सॉल्व। अगर तुम लोगों को इससे आसान ट्यूटोरियल कहीं मिले तो मुझे बता देना, मैं ये वीडियो डिलीट कर दूंगा। और मुबारक हो तुम लोगों को डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट मिल जाएगा फाइव बाय फाइव की SpeedCubing Series का। ये आज उसका पार्ट वन था और अब दो तीन दिन में इसका अगला पार्ट आ रहा है जिसमें हम थोड़ा एडवांस जाएंगे कि इसको अब हमने तीन मिनट में कैसे सॉल्व करना है, दो मिनट में, डेढ़ मिनट में, एक मिनट फिफ्टीन सेकेंड्स तक जाएंगे हम। बहुत कुछ करने वाले हैं, तो भाई सब्सक्राइब यार अगर ये सब कुछ मिस नहीं करना चाहते, और एक अच्छा कमेंट कर देना जाते जाते, भाई यार सब्सक्राइब कर जाओ।